कि वैसे तो हम जहां भी जब खड़े होते हैं तो हमेशाए एक मेंटोर की जरूत होती है अपने हर कल के लिए आज इस्ट में हैं पॉलिटिक्स में हैं तो आज हमारे पास हमारे मेंटोर हैं गाइड हैं लेकिन स्कूल एज में सबसे जादे क्रिटिकल होता है जब और खासतोर से जब आपके सामने चारों तरफ से इतने इनफॉर्मिशन आ रहे होते हैं आइडियाज आ रहे होते हैं जो भी बच्चे यहां बैठे थे उन्होंने बोला कि पीर प्रेसर है पैरेंट्स का प्रेसर है टीचर से दी गई इनफॉर्मिशन है यह सब ब्लैंड होके दिमाग का दही बना रही होती है उसमें कोई चाहिए जो उसमें से घी निकाल दे तो मैं फॉर्चुनेट था मेरे फादर तो टीचर थे तो मैं फॉर्चुनेट था कि मेर फिरे बड़े भाइप यह प्रजाए अपनी पढ़ाई अच्छाय आख्छा सब्सक्राइल करते थे और हमेशा मुझे और 것이 को गॉप इसी होती है कि उस वक्त सब कुछ इतना इंफ्लेंस कर रहा होता है ना मुवी देखो बॉर्डर मुवी देख लो तो लगता है फौज में जाना चाहिए गंगाजल मुवी देख लो तो लगता है बस अब तो IPS बनके रहना है किसी जिले का SP बनके ठीक करेंगे देश को टीचर कि डॉक्टर बनके निकालनी है मिल गया केरियर और वो ना यह पता होता है डॉक्टर कैसे बनना है ऐसे इंफ्लेंस होने में इस पैर होने में कोई दिक्त नहीं है यह नहीं पता होता IPS कैसे बनना है तो वो डेली इंफ्लेंस मन पे बनता जाता है बनता जाता है फिर एक बर्ष पर विधियान देना है उसके ओवराल वो कोई एक आदमी हो और वो पैरेंट भी नहीं हो सकते हैं हर फैमिली में मैं फर्स निट था मुझे मेरे बड़े भाई मिल गए लेकिन हर फैमिली में उतना वेल आर्टिकुलेट वेल इंफॉर्म्ड या वेल इनलिटिकल स्किल से कोई बंदा नहीं होता है वहाँ एक मेंटर की जरूत है राज इसलिए प्रोगाम हम सुरू कर रहे हैं मुझे तो मेरे बड़े भाई मिले लेकिन हर बच्छे को बड़े भाई या बड़ी बहन के रूप में एक मेंटर मिल जाए यह हमारे इस प्रोगाम की कोशिश है